हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सभी? स्वागत करते हैं आपका अपने इस YouTube channel CHS JNV study capital पर। जैसा कि आप सभी को पता है कि लगातार सीएचएस की मैं रेगुलर अपडेट्स आपको दे, दे रहा हूं कि क्या फॉर्म कब आएगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। आज मैं बात करने वाला हूं बेसिकली कि क्लास इलेवेंथ हो या क्लास नाइन्थ टोटल सीट्स कितनी है। जैसा कि आप सभी को पता, अगर सीट्स पता लग जाता है तो एक आपको पता चल जाता है कि कंपटीशन आपको कितना रहने वाला है। बेसिकली अगर आप पचास हजार बच्चे फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए कि सीट्स कितनी है, है ना, कि हमें कितना कॉम्पिटिट करना, कितने लोगों से कॉम्पिटिट करना है और कहाँ पे मुझे जाना है, ठीक है। तो आज हम बेसिकली बात यही करने वाले हैं कि सीट्स कितनी है सीएचएस में, यानी कि BHU सीएचएस जो कि आपको पता है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का एक अफिलिएटेड स्कूल है और इसको सेंट्रल गवर्नमेंट रन कराती है, ठीक है। तो स्वागत करते हैं एक बार फिर से और चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, क्योंकि आपको पता है कि सारी रेगुलर अपडेट्स आपको सीएचएस से रिलेटेड, जवाहर नवोदय विद्यालय से related CHS JNV study capital आपको प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। चलिए तो एक एक करके बातें करेंगे और आज दिखाते हैं आपको, ठीक है। ये सबसे पहले हम बात करते हैं CHBS की। जैसा कि आपको पता है कि सीएचएस दो पार्ट में चलता है, एक CHBS central Hindu boys school और CHGS central Hindu girls school. तो जैसा कि आपको पता है कि क्लास नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए अगर मैं बात करूं, क्लास नाइन्थ स्टैंडर्ड में टोटल 100 सीटें हैं जो बॉयज स्कूल है उसमें, यानी कि लड़कों के लिए टोटल 100 सीटें अवेलेबल है क्लास नाइन्थ स्टैंडर्ड में। आगे मैं बात करूं कि मैथ स्ट्रीम में, आप देखो इलेवेंथ में आप जाते हैं तो इलेवेंथ के मैथ स्ट्रीम में कितने स्टूडेंट हैं, सीट्स है, सॉरी 38 सीट्स हैं प्लस 50 सीटें। अब यहाँ पे क्या लगा है, टर्म्स एंड कंडीशंस लगी हुई हैं, मतलब 50 सीटों पे कुछ स्पेशलाइजेशन है, उसकी बात आगे करने वाले हैं हम लोग, ठीक है। तो याद रखिएगा ये 38 सीट प्लस 50 सीट है, लेकिन 50 सीटों में कुछ कंडीशन है, क्या कंडीशन है बताते हैं। इलेवेंथ अगर बायोलॉजी स्ट्रीम की मैं बात करूं तो बायोलॉजी स्ट्रीम में 25 सीटें हैं, कोई टर्म्स एंड कंडीशन नहीं है, आगे आपको बताते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं इलेवेंथ आर्ट्स स्ट्रीम में तो आर्ट्स स्ट्रीम में आप देख पा रहे हैं 12 सीटें हैं, ठीक है। बॉयज में आर्ट्स स्ट्रीम में सिर्फ और सिर्फ 12 सीटें हैं, क्योंकि लड़के थोड़ा आर्ट्स कम लेते हैं, बहुत ज्यादा रेयर केस में लेते हैं। इलेवेंथ कॉमर्स की बात करें तो कॉमर्स स्ट्रीम में 12 सीटें कम है, ठीक है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे साफ साफ, यही आपको हिंदी में लिखा गया है साफ साफ कि कक्षा 9 के विद्यार्थियों के लिए 100 सीटें, ग्यारहवीं गणित स्ट्रीम के लिए अड़तीस प्लस पचास सीटें, ग्यारहवीं जीव विज्ञान के लिए 25 सीटें, ग्यारहवीं कला वर्ग के लिए 12 सीटें और कॉमर्स वर्ग के लिए 12 सीटें अवेलेबल हैं, ठीक। चलिए आगे अगर चलते हैं तो आगे दिखाते हैं हम आपको, एक सेकंड इरेज कर देते हैं, आगे दिखाते हैं आपको।
कि CHGS में कितनी सीटें यानी कि सेंट्रल हिंदू गर्ल्स स्कूल में कितनी सीटें अवेलेबल हैं। तो देख पा रहे हैं CHGS में क्लास नाइन्थ के लिए बहुत कम, सिर्फ और सिर्फ छह सीटें अवेलेबल है। कितनी सीटें? छह सीटें अवेलेबल है। इलेवेंथ में और नाइन्थ में सीटों में चेंजेस आते हैं तो हम आपको बताएंगे, लेकिन अभी के लिए क्या है, छह सीटें अवेलेबल होती है। इलेवेंथ मैथ स्ट्रीम की बात करें तो सत्रह सीटें, बायो स्ट्रीम की बात करें तो सोलह सीटें, गर्ल्स के लिए बहुत लिमिटेड सीटें रहती हैं। आर्ट्स स्ट्रीम में थोड़ी ज्यादा सीटें हैं, यानी कि चालीस सीटें हैं लड़कियों के लिए, और कॉमर्स स्ट्रीम में सिर्फ और सिर्फ पच्चीस सीटें अवेलेबल है। नोट कर लीजिएगा, रख लीजिएगा आप किस स्ट्रीम के लिए पार्टिसिपेटेड है क्लास इलेवेंथ में। सीट्स कम है, कंपटीशन थोड़ा सा ज्यादा है, इसलिए बेहतर तैयारी और बेहतर स्ट्रेटेजी चाहिए। बेहतर तैयारी और बेहतर स्ट्रेटेजी कहाँ मिल सकता है आपको, तो वो है सिर्फ और सिर्फ CHS JNV Study Capital दे सकता है। नीचे दिया गया एक फॉर्म है, फॉर्म को फिल करिए, हम आप तक अब, आ, रीच करेंगे कि आप अगर तैयारी करना चाहते हैं क्लास नाइन्थ क्लास इलेवेंथ के लिए तो वहां पे आप फॉर्म को फिल करिए, हम आपको जल्दी कॉल करेंगे, ठीक है। चलिए आगे अगर बढ़े तो आगे बढ़ के मैं आपको बताना चाहूंगा कि वो कंडीशंस क्या थी जो मैंने आपको दिखाई, ठीक है। पचास सीटों की वो कंडीशंस क्या थी, आप यहाँ पे देख पाए हैं साफ साफ कि जो पचास सीटें हैं वो रिजर्व्ड हैं किनके लिए, मैथ ग्रुप के लिए, फॉर एक्सटर्नल कैंडिडेट। जो एक्सटर्नल कैंडिडेट है एक्सेप्ट BHU एम्प्लॉइज, BHU एम्प्लॉइज को हटा के, ठीक है। क्या है भाई, पचास सीटें मैथ्स ग्रुप वालों के लिए रिजर्व्ड हैं BHU, यानी कहा कि भाई एक्सेप्ट BHU एम्प्लॉय, BHU एम्प्लॉय कैटेगरी के अलावा, ठीक है, हटा के, ठीक है, through school entrance test set के हिसाब से, यानी कि जो पच्चीस सीटें हैं उसमें आ, रिजर्वेशन भी चलेगा, लेकिन ये पचास सीटें सिर्फ और सिर्फ एक्सटर्नल कैंडिडेट के लिए है, ज्यादा स्कोप है मतलब इलेवेंथ में, ठीक है। आ जाओ, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है स्कूल प्रवेश परीक्षा के माध्यम से BHU कर्मचारी श्रेणी को छोड़कर केवल बाहरी उम्मीदवारों के लिए गणित समूह के लिए पचास सीटें आरक्षित हैं। मतलब पचास सीटों में BHU एम्प्लॉय का कोई भी नहीं कह सकता कि मुझे भी चाहिए सीट, ठीक है। क्लियर है, कुछ और नहीं बताना है ना? हाँ बहुत बढ़िया। चलिए आगे दिखाते हैं आपको, आगे दिखाते हैं। लिखा है कि in CHBS there is also a provision of पांच seat in each section of ninth only on the basis of merit list after the cut off list merit under the paid seat category. हाँ, नाइन्थ में यानी कि पांच परसेंट या कहें या पांच सीटें कहें वो रखी जाती है पेड सीट के लिए। पांच सीट क्या होती है, पेड सीट के लिए जाते हैं, यानी कि जो कट ऑफ के थोड़ा सा बाहर चले जाते हैं वो थोड़े एक्स्ट्रा पैसे देके पांच सीटों पे अपने रिजर्वेशन ले सकते हैं, ठीक है, अपनी सीट ब्लॉक करा सकते हैं। और बात करें मैथ्स ग्रुप वालों के लिए तो मैथ्स ग्रुप के लिए बीस सीटें, बायोलॉजी वालों के लिए दस सीटें, आर्ट्स वालों के लिए पांच सीटें और कॉमर्स वालों के लिए पाँच सीटों का प्रावधान है पेड सीट के लिए, देख पा रहे हैं। मैथ्स वालों का यहाँ पे भी ज्यादा चांस है, यानी कि बीस सीटें ऐसी है जिनमें आप एक्स्ट्रा पैसे देके कट ऑफ के अंदर ना रखे, यानी थोड़ा सा कट ऑफ के बाहर रह के भी आप क्या कर सकते हो, अपना एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। तो these are all about C H S, C H B S, ठीक है, या सी एच बी एस के लिए था, आप हिंदी में भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। आगे अगर मैं बात करूँ तो आपको दिखाऊं, however availability of number of seat for external candidate in both the schools in addition to the above will depend upon the availability, availability of seats after the admission of internal candidate. और आ, कितनी सीटें बची हुई हैं ये कौन, कौन निर्धारित करेगा? पहले यानी कि कितने लोग आके अपना एडमिशन करा लेते हैं उनके बेसिस पे आगे एडमिशन फर्दर प्रोसीड किया जाएगा, ये यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया है, ठीक है, आप देख सकते हैं। फाइनली आ गया लास्ट पेज पे, तो thank you so much to all of you. लेकिन एक बात याद रखिएगा, आप नीचे दिए गए फॉर्म को जरूर फिल करिएगा और CHS JNV Study Capital के इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि एकमात्र चैनल है और इंडिया का नंबर वन चैनल है जो कि सीएचएस की तैयारी कराने के लिए जाना जाता है, ठीक है। आप जाके देख सकते हैं, हमारी प्लेलिस्ट देख लीजिए, हमारे वीडियो सेक्शन देख लीजिए कि लगातार पिछली बार हम लोगों ने सेशन किए थे, लाइव सेशन, यानी कि महामैराथन बारह-बारह घंटे की लगातार क्लासेस चलाई थी, जिसमें लगभग चार सौ से भी ज्यादा बच्चे लाइव रेगुलर देख रहे थे और आने वाले समय में सौ से ज्यादा बच्चे सेलेक्टेड हुए नाइन्थ और इलेवेंथ को मिला के, ठीक है। मतलब लगभग लगभग अगर बात करें तो अस्सी परसेंट बच्चे जो सेलेक्टेड है वो Study Capital के हैं सीएचजीएस में, क्योंकि इंडिया का एक नंबर वन प्लेटफॉर्म है, तो आप लोग भी जुड़ सकते हैं और आने वाले समय में तैयारी कर सकते हैं। Wish you all the very best, पढ़ाई करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। मिलते हैं किसी ऐसी अगली वीडियो में। Bye bye.